बिधान सवाज चुनाव का बिगुल बच चुका है और राजनीतिक दलों ने नेता अपने बोटरों को रुजाने में लगे हुए है बोटरों के दरवाजे दरवाजे पहुँच रहे हैं यहाँ पर वे पिछले पांच सालों के अंदर नहीं पहुँच पाएं और उनके दर्वाजे दर्वाजे पहुँचकर उनसे एक बार फिर से विधानसभा चुनाओं में जीत दिला कर विधानसभा पहुचाने की गुहार लगा रहे हैं ये नजारा सभी राजनीतिक धलों के नेताओं के छेत्रों में इंदिनों देखने को मिल रहा है और ऐसा ही कुछ आज गाजीपूर के मुस्लिम बाहुल रजदेपूर इलाके में देखने को मिला यहाँ पर जंगिपूर विधानसभा के विधायक और मंत्री पुत्र डॉक्टर वीरेंद यादो घर घर पहुचे लोगों से वोट की मिन्नत की इस दोरान मीडिया से बात करते हुए कहा कि भाजपा जूपती हुई नईया है और जूपती नईया में कोई बैठना नहीं चाहता विधानसभा चुनाव 2022 की बात करें तो मौझूदा समय में COVID-19 का प्रकोव लगातार बढ़ता जा रहा है ऐसे में चुनाव आयोग के द्वारा भीरभाड के वजाए मात्र पांच लोगों के साथ ही जन संपर्थ करने का निर्देश दिया गया और अभी तक किसी भी नेता की रैली में परिमिशन नहीं दी गई जिसको देखते हुए गाजीपूर को चुनाव भले ही अंतिम चनल में हो लेकिन नेता अभी से घर घर जाकर लोगों से वोट की मिन्नत कर रहे है परशेद है मारा नम सभीहू लसल और दुलारे दुलारे जी आज देखा जा रहा है कि चुनाव का तिसी गोसित हो गया ऐसे में नेताजी लोग अब गाउं गाउं आ रहे हैं आपके भी विधाय का आएं क्या करेंगे वाई हमारे विधाय थाम लोगों के बीच में हमेशा रहे हैं अब आज सब के बीच में हैं तंपद जंपद कर रहा हैं रजदेपूर किया नई का लोमी किया मुस्टफा बाष्ट पूरा यह सब पूरे सहाती और चाहरी छेत्र भी जुड़ा हुआ है दोनों क्या लगता क्या रिस्पांस मिला बहुत सांदार रिस्पांस है यहां के लोग समाजवादी पार्टी को जिताना चाहते हैं और अखिलेश यादक उत्तरवदेश का मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं कि जिता सब्सक्राइब को जो हमारी चला है उतको लेकर चुनाव आयोग ने बहुत सारे नर्जेस ही है और आने वाले समय में जब रहलिया नहीं होगी बड़े नेताओं का आगमन नहीं होगा तो क्या चुनाव परसार पर लोगों कुशाता पड़ेगा उत्तर नहीं पड